Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, इस वीडियो में मैं आपको दो स्टेट के registration के बारे में अपडेट देने वाला हूं। अभी जैसे जैसे स्टेट के registration स्टार्ट होंगे, मैं आपको हर एक स्टेट की registration और Counseling के बारे में इंफॉर्मेशन दे दूंगा। तो आप हमारे चैनल के टच में रहें, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि हर एक इंफॉर्मेशन, हर एक स्टेट के registration के बारे में, Counseling के बारे में इंफॉर्मेशन आपको मिल सके। तो अपडेट देने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप Counseling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो all India, state, ayush, veterinary, इसके बारे में मैंने book लिखी है। इसको आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से भी डाउनलोड कर सकते हैं या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें मैंने आपको वो सारी चीज़ समझाने की कोशिश की है जो Counseling में आपके लिए काफ़ी लाभदायक रहेगी, जैसे चॉइस लिस्ट वगैरह, fees structure, seat matrix, cut off, round wise, college wise, category wise, service bond के बारे में जानकारी, डॉक्यूमेंट्स के बारे में जानकारी, हर एक स्टेट के Counseling प्रोसेस के बारे में जानकारी पूरी तरह से पूरी डिटेल्स के साथ में इस book में समझाया गया है। तो आप Counseling के बारे में पूरी जानकारी ले सकते हैं। जैसे ही आप book डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे। जो आप डाउनलोड करते समय मोबाइल नंबर देंगे उससे हम आपसे कांटेक्ट कर लेंगे। तो अभी हम स्टेट्स के बारे में जानकारी लेते हैं। तो गोवा स्टेट के registration स्टार्ट हो चुके हैं और इसकी लास्ट डेट कल ही फिफ्थ अगस्त 22 है। तो अगर आप गोवा स्टेट के रहने वाले हैं तो आप यहां पर registration कर सकते हैं। इसकी जो वेबसाइट है गोवा की, उस वेबसाइट पर registration कर सकते हैं। तो जैसे ही आप इसकी वेबसाइट पर विजिट करेंगे आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन मिलेगा, यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन का ऑप्शन मिलेगा और इस अप्लाई ऑनलाइन के ऑप्शन पर क्लिक करके आपने registration कर देना है और डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर देने हैं। मैं आपको फिर से रिमाइंड करवा देता हूं, इसकी लास्ट डेट कल 5 अगस्त 22 है। इसके बाद में दूसरा अपडेट केरला स्टेट से है। तो जिन कैंडिडेट्स ने केरला स्टेट के application form पहले से अप्लाई कर रखे हैं वो एक बार अपना लॉगिन करके मेमो चेक कर लें, उसमें कहीं कोई कमी तो नहीं है। अगर उसमें कोई कमी है तो आप उसको दोबारा से, जैसे कि नेटिविटी सर्टिफिकेट में कोई प्रॉब्लम आ रही है, डेट ऑफ बर्थ के प्रूफ में कोई कमी आ रही है, तो वो दोबारा से डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर दें और ये टेंथ अगस्त 22 शाम 5 बजे तक कर सकते हैं। तो आपको लॉगिन करना है, कैंडिडेट प्रोफाइल में जाना है और कैंडिडेट प्रोफाइल में जाने के बाद में मेमो के ऑप्शन में आपको वहाँ पर डिटेल मिलेगी, उसमें आपकी जो भी कमी है वहाँ दिखाई जाएगी। अगर कोई कमी नहीं है तो आप लॉग आउट कर सकते हैं। तो ये जानकारी थी केरला और गोवा स्टेट के registration के बारे में। बाकी स्टेट्स की जैसे जैसे जानकारी मिलती रहेगी, registration जैसे स्टार्ट होते रहेंगे, हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। आप हमारे चैनल के साथ में जुड़े रहें। इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर प्रेस करके रखें ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो डालूं आप तक इन्फॉर्मेशन मिल सके, आपका कोई भी registration फॉर्म छूट ना पाए। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।